बहुत बहुत स्वागत है आपका। Thank you very much for coming to the session. तो आज की प्रैक्टिस शुरू करते हैं। देखिए आज सारे डाउट क्लियर करेंगे। Also, too, as well, as well as, in addition, on top of that, moreover, कई सारी चीज़ें हैं जिनको हम हिंदी के एक शब्द भी से कवर कर लेते हैं, राइट। हिंदी में भी काम करता है, लेकिन ये कई सारी चीज़ें यूज़ होती हैं। एक्चुअल में इनको लेके कन्फ्यूजन सिर्फ इसलिए है क्योंकि ये भी हिंदी के भी की तरह इंटरचेंजेबली यूज़ हो जाती हैं कई सारे केसेज में, राइट। तो वो एग्जाम्पल्स देखेंगे कि एक सेंटेंस में हम कितनी सारी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं और अभी तक क्यों नहीं कर रहे थे। The session is not gonna be very long, तो please stay tuned and watch it to the end. बहुत ही इंपॉर्टेंट सेशन होगा। देखिए जैसे हम एक सेंटेंस बोलते हैं, देखिए हम मान के चलिए मैं ये कहूँ मुझे सेब पसंद है और मुझे केला भी पसंद है। अब देखना है कि हम इसमें कितनी चीज़ें यूज़ कर सकते हैं जिसको यूज़ करने से हम अभी तक डरते हैं। अगर मैं ये कहूँ सो आई लाइक एप्पल, मैंने सिर्फ इतना कह दिया है मुझे सेब पसंद है, और, और के लिए आप एंड लगा सकते हैं, एंड आप ये कह सकते हैं आई Also लाइक बनाना, मुझे केला भी पसंद है। I like apple and I also like banana. आप Also यूज कर लेंगे। सेंटेंस के अगर बीच में आपको यूज करना है तो आप हमेशा I, we, you, they, he, she, it के बाद यूज कर लेंगे, राइट। ऐसा कंपलसरी नहीं है। एक ऑप्शंस देखने हैं कि कितने ज्यादा इसमें चांसेस, चांसेस ज्यादा हैं इसके सही होने के, राइट। आपने आई के बाद यूज कर दिया आई Also लाइक बनाना। अब इसी चीज को आप दूसरे तरीके से बोल करके देखिए, जैसे कि आई लाइक एप्पल, मुझे सेब पसंद है, आई लाइक बनाना Also. आप Also लास्ट में ले जाइए, the sentence is still conveying the same message. मुझे केला भी पसंद है, तो Also आप सेंटेंस के एंड में भी लेकर के जा सकते हैं। एक छोटा सा डिफरेंस आपको समझना पड़ेगा, ये सारे के सारे जब इंटरचेंजेबली यूज हो रहे हैं तो एक्चुअल में इनको यूज कर क्यों रहे हैं इंटरचेंजेबली, कुछ तो डिफरेंस होना चाहिए। देखिए जो टू होता है, ये टू का मतलब है भी, ये टू एक्चुअल में कॉन्वर्सेशन में ज्यादा यूज होता है। आप कह सकते हैं ये एक, अ, कुल मिलाकर के कैजुअल वर्जन है भी का टू, और Also जो है इसका मतलब भी भी होता है, ये थोड़ा सा फॉर्मल है और आपने कई जगह सुना होगा As Well, ये बहुत ही ज़्यादा फॉर्मल है, स्पेशली राइटिंग में यूज़ करते हैं, या बहुत ही ज़्यादा अगर फॉर्मल बातचीत आप कर रहे हैं तो As Well, उससे थोड़ा कम फॉर्मल है Also, और टू जो है बहुत ज़्यादा कॉमनली सुना जाता है क्योंकि कॉन्वर्सेशन में यूज़ होता है, ये कैजुअली कह दिया, कैजुअल कॉन्वर्सेशन में यूज़ होता है, राइट। तो तीनों का मतलब भी है, और टू जो है ऊपर वाला, इसके कुछ अलग मीनिंग भी हैं, वो भी हम साथ में समझते हैं। जैसे एक सेंटेंस में और यूज़ करके देखते हैं, जैसे मैं ये कहूँ इंग्लिश सीखता हूँ और मैं उर्दू भी सीखता हूँ। अब हमने यहाँ पर भी लगाया है तो देखिए कितनी सारी चीज़ें यहाँ पर यूज़ करी जा सकती हैं। आई लर्न इंग्लिश, अब यहाँ पर भी मुझे ऐड करना है, आई लर्न इंग्लिश, आप कह सकते हैं and I Also learn Urdu, मैं उर्दू भी सीखता हूँ, I learn English and I also learn Urdu, right. या फिर आप इसकी जगह पर टू यूज करना चाहें, आई।
learn English. यहाँ पर आप एंड लगा रहे हैं ना, इस एंड के जगह पर आप इन दोनों सेंटेंसेस को तोड़ के भी बोल सकते हैं। जहां पर जिस भी सेंटेंस में आप एंड देख रहे हैं उस सेंटेंस में आप फुल स्टॉप लगा करके और दूसरा सेंटेंस इसी लहजे में बोल सकते हैं। तो यहाँ पर हम एक सेंटेंस को कनेक्ट कर रहे हैं, तो एंड लगाया जा सकता है दो सेंटेंसेस के बीच में या दोनों को तोड़ा जा सकता है। इनका Also Too As Well का प्लेसमेंट सेम ही रहेगा in both the cases, right. तो अगला वाला जो Also या टू लगा करके जो सेंटेंस होता है वो एक्चुअल में अलग सेंटेंस है। So I learn English and उसके बाद में आप कह सकते हैं I learn Urdu too. जब आपने टू लगा दिया तो कुल मिला के आपने थोड़ा कैजुअली कह दिया, दोनों का मतलब सेम है। I learn English, I also learn Urdu, I learn English, I learn Urdu too, आपने टू लगा दिया। अगर आप यहाँ पर लास्ट में Also ले जाना चाहें टू की जगह पर, तो क्या फर्क पता करा था अभी हमने, टू थोड़ा सा कैजुअल है, Also थोड़ा सा फॉर्मल है। तो आप कह सकते हैं I learn English, I learn Urdu also, इस तरीके से आप कह सकते हैं। अगर आप As Well ले जाना चाहें लास्ट में तो As Well भी ले जा सकते हैं, बस लॉजिक ही है, Also बीच में यूज हो जाता है लेकिन Too एंड As Well अक्सर सेंटेंस के लास्ट में यूज होते हैं। तो आप कह सकते हैं I learn English, I learn Urdu as well. As well आप जब कह रहे हैं तो बहुत ज़्यादा फॉर्मली आपने कह दिया, तो इंटरचेंजेबल ये सारी की सारी चीज़ें यूज होती हैं। मान के चलिए मैं किसी से पूछूं क्या तुम, तुम भी दिल्ली जा रहे हो, क्या तुम भी दिल्ली जा रहे हो, तो simple are you also going to Delhi, going to Delhi, are you also going to Delhi, क्या आप भी दिल्ली जा रहे हैं। अब यहाँ पर अगर हम टू का इस्तेमाल करना चाहें तो टू सेंटेंस के लास्ट में आएगा, are you going to Delhi too, what the point. तो दोनों का मतलब वही है, क्या आप भी दिल्ली जा रहे हैं, राइट। अब यहाँ पर मान के चलिए हमको ये कहना पड़े क्या आप दिल्ली भी जा रहे हैं, तो एक्चुअल में ये इंटरचेंजेबली यूज होता है। इसी तरीके से आपको इस, इसको बोलना पड़ेगा, सामने वाला खुद से समझेगा, इसमें कोई स्पेसिफिक स्ट्रक्चर नहीं है कि आप भी दिल्ली जा रहे हैं या आप दिल्ली भी जा रहे हैं, इसको अलग से बोलने के लिए, राइट। तो वो सामने वाला समझ जाता है। हालांकि थोड़ा बहुत आप Also लगा के यूज कर सकते हैं। मान के चलिए कि मैं आपको मैंने बताया मेरा फ्रेंड दिल्ली जा रहा है, my friend is going to Delhi. अब आपको मुझसे पूछना है कि आप भी दिल्ली जा रहे हो, तो यहाँ पर टू ज़्यादा कॉमन है यूज़ करना, क्योंकि टू का एक और यूज़ होता है to share the same sentiment, to be in the same situation. अगर आपको इंडिकेशन देना है कि आप भी सेम कंडीशन में हैं, जैसे एक सेंटेंस से समझ के देखिए, फिर इस पे दोबारा लौटते हैं। मान के चलिए मेरे किसी दोस्त ने मुझसे कहा कि मुझे मूवी पसंद नहीं आई, I didn't like the movie, मुझे मूवी पसंद नहीं आई, राइट। अब मुझको उसको इसका रिस्पॉन्स देना है कि हाँ यार मुझे भी पसंद नहीं आई, तो मुझे भी अगर पसंद नहीं आई है तो मैं कह सकता हूँ I also didn't like it, मुझे भी पसंद नहीं आई। मैंने यहाँ पर Also यूज कर दिया कि मुझे भी पसंद नहीं आई। लेकिन मेरे दोस्त ने कहा है I didn't like the movie, right. अब मैं उसको एक इंडिकेशन देना चाहता हूं कि जैसा आप महसूस कर रहे हैं सेम वही मैं भी महसूस कर रहा हूं अबाउट द मूवी। तो हम यहां पर कह सकते हैं I didn't like the movie too. जब हम सेंटेंस के लास्ट में टू यूज करते हैं तो इसका एक्चुअल में मतलब होता है कि जो बात ऑलरेडी चल रही है उसी चीज से रिलेटेड आप सेम सेंटीमेंट शेयर कर रहे हैं, यानी कि सेम सिचुएशन अगले सेंटेंस में भी है। मान के चलिए किसी बंदे ने मुझसे कहा आई लाइक यू, उसने मुझसे अगर कहा है, देखिए मान के चलिए इसमें तो और थोड़ा सा डीप डाइव करिए, कंफ्यूजन नहीं होगा। मान के चलिए कि अगर किसी तीसरी चीज की बात चल रही है, फिल्म की, केले की, सेब की, अगर किसी दोस्त ने कहा है आई लाइक एप्पल, अगर मुझे भी पसंद है, मुझे सेम उसके साथ सेंटीमेंट शेयर करना है, तो मैं कह सकता हूँ आई लाइक एप्पल टू, या फिर मैं इतना कह के छोड़ सकता हूँ मी टू। देखिए मान के चलिए दोस्त ने कहा आई लाइक एप्पल, मुझे सेब पसंद है, अब मुझे भी पसंद है तो मैं कह सकता हूँ मी टू, यानी कि जैसा आपको पसंद है उसी प्रकार से मैं मुझे भी, राइट। लेकिन इसमें लॉजिक याद रखना है, हम यहाँ सेब की बात कर रहे हैं, ओके। अब मान के चलिए एक दोस्त आया मेरे पास, वो मुझसे कहता है आई लाइक यू, अगर वो मेरी बात कर रहा है, राइट, तो मैं यहाँ पर मी टू नहीं कह सकता, भले मैं भी उसको पसंद करता हूं। उसने कहा आई लाइक यू, अब मैं भी उसको पसंद करता हूं, तो सेब वाले केस की तरह मैं उसको नहीं कह सकता मी टू, क्योंकि यहां पर सेंटीमेंट शेयर करने की बात हो रही है, ना कि इसका मतलब यह है कि सेम here. जैसे कि आई लाइक यू जब उसने मुझसे कहा है, अगर मैं उसको पसंद करता हूं तो मैं कहूंगा यू टू। इसमें टू का मतलब है शेयरिंग द सेम सेंटीमेंट और यू यानी कि आपके प्रति। गेटिंग माय पॉइंट? जैसे दोस्त ने कहा I didn't like the movie, अगर आप टू वर्ड यूज कर रहे हैं तो ये केवल उसके एक्सेप्शंस हैं, राइट। दोस्त ने कहा I didn't like the movie, मैं कह सकता हूं मी टू, यानी मैं, और टू लगाया जो हमने लास्ट में, इसका मतलब है about the movie the condition is same for both of us, right, me too. अगर बंदा मुझसे आकर के कहे थैंक यू, अब मुझे उसका शुक्रिया अदा करना है कि आपका भी शुक्रिया, तो मैं वहां पर मी टू नहीं कह सकता। मान के चलिए दोस्त ने मुझे कहा थैंक यू, राइट, अब अगर मैं उसको कह दूं मी टू, अब वो मेरे प्रति शुक्रगुजार है, उसने कहा थैंक यू, अगर मैं कहूं मी टू तो इसका मतलब हो गया कि जो बात आपने कही है वही मैं एग्री कर रहा हूं, यानी मैं भी खुद का शुक्रगुजार हो गया, राइट। तो हम क्या कहेंगे, थैंक यू टू। टू से हम सेंटीमेंट शेयर कर रहे हैं, the condition is same but I thank you, getting my point. लेकिन जिस फीलिंग से आप मेरे प्रति शुक्रगुजार हैं वो टू लगा के आपने कह दिया, सेम उसी फीलिंग से। आई होप समझ में आया होगा। जैसे कोई बंदा हमसे कहता है आई लव यू, राइट, तो हम क्या कहते हैं, आई लव यू टू। आप इतना भी कह सकते हैं, मान के चलिए आपसे किसी ने कहा आई लव यू, राइट, अब इसके जवाब में आपको लॉजिक जहां तक समझ आया है, आपको अगर सेम चीज पहुंचानी है कि मैं भी आपसे प्यार करता हूं, तो आप सिंपल इतना कह सकते हैं यू टू। टू में आपने सेंटीमेंट शेयर किया कि जिस प्रकार से आप करते हैं मैं भी करता हूं, लेकिन आपके प्रति, राइट। तो इसमें मेंशन करना पड़ेगा you to. अगर कोई बंदा आकर के कह देता है कि भाई मुझे सेब बहुत पसंद है, right, I like apple very much. अब मान के चलिए आपको भी पसंद है, अब यहाँ सामने वाले की बात नहीं हो रही है, we are talking about apple here, तो यहाँ पर आपको मेंशन करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल कह सकते हैं मी टू, मैं भी पसंद करता हूँ सेब को, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं आई Also लाइक एप्पल, तरीके से कह दिया आपने, राइट। अब देखिए एक चीज और है यहाँ पर समझने की, As Well कहाँ यूज इस्तेमाल करते हैं, जैसे बहुत ही ज्यादा फॉर्मल तरीका होता है, As Well आप उस तरीके से कह सकते हैं जैसे कि I like banana, right, I like apple as well, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं I like banana, I like apple too. तो जब किसी चीज की बात हो रही है तो आप तीनों चीजें इंटरचेंजेबली यूज कर सकते हैं, लेकिन अगर आप किसी के व्यक्ति की बात का रिस्पॉन्स दे रहे हैं, सेम सेंटीमेंट उसके साथ शेयर कर रहे हैं, तो आप टू का इस्तेमाल कर सकते हैं। मान के चलिए आपका दोस्त आया, वो कहे कि भैया मैं इंग्लिश कोर्स ज्वाइन करने जा रहा हूं, I am going to join the English course, right. अब अगर आप भी ज्वाइन करने जा रहे हैं तो आप कह सकते हैं me too, got the point. तो आपने मी टू कह दिया, यानी you are talking about English speaking course, तो वहां मी टू चल जाएगा। या फिर आप इसको पूरा सेंटेंस बोलना चाहें, I am going to enrol myself in this course too, I am going to enrol in this course too. Too लगाते हैं तो इसका मतलब ये है कि आपकी फीलिंग मेरी फीलिंग सेम है, राइट। या फिर टू ना लगा के आप ऐसे कह सकते हैं I am also going to join English speakingcourse, right. तो Also भी यूज किया जा सकता है और टू भी इस्तेमाल किया जा सकता है, राइट। अब एक और जगह पर आता है Also, आप सेंटेंस खत्म करने के बाद भी बोल सकते हैं। जैसे मान के चलिए मैंने ये कहूं कि मैं दिल्ली आ रहा हूं और मैं तुम्हारे घर आऊंगा, I am coming to Delhi and, and लगा देते हैं, ये कॉमा एक्चुअल में मुझे आदत है लगाने की, so I am coming to Delhi and I will visit your home. अब मैंने यहां तक क्या करा, अपनी बात खत्म कर दी, राइट। अचानक से In Addition मुझको याद आया, यार एक बात और रह गई बताने के लिए, तो यहां पर आप इस सेंटेंस को Also से भी स्टार्ट कर सकते हैं, right. Also we will meet Ramesh, यानी हम रमेश से भी मिलेंगे। So I am coming to Delhi and I will visit your home, मैं आपके घर आऊंगा। Also we will meet Ramesh, getting my point. तो इस प्रकार से Also से भी सेंटेंस स्टार्ट किया जा सकता है, तो बिल्कुल भी आपको कंफ्यूज नहीं होना है। आई होप समझ में आया होगा। आप Also से आपने इसको स्टार्ट कर दिया, आप इस Also को आप लास्ट में भी ले जा सकते हैं। ये कंफ्यूजन क्यों होते हैं, क्योंकि हमें ये लगता है गलत होगा, लेकिन आप आगे बीच में पीछे कहीं भी यूज कर सकते हैं। जैसे I am coming to Delhi, I will visit your home, मैं आपके घर आऊंगा, we will visit Ramesh also.
Also आप लास्ट में ले गए, इसकी जगह आप As Well का इस्तेमाल कर सकते हैं। I am coming to Delhi, I will visit your home, we will meet Ramesh as well. As well आपने यूज कर लिया। या फिर I am coming to Delhi, I will visit your home, मैं आपके घर आऊँगा, and will meet Ramesh too, हम रमेश से भी मिलेंगे। तो देखा आपने इंटरचेंजेबली ये चीज़ें यूज हो रही हैं, तो बिल्कुल भी कंफ्यूज नहीं होना है। बस आप जहाँ यूज करें सेंटेंस के अंदर वर्ड ऑर्डर का सारा खेल होता है कि जो भी आप as well too also use कर रहे हैं अपनी सही जगह पर यूज करें। अब देखिए In Addition है, ऑन टॉप ऑफ दैट है, इनका मतलब भी कुल मिलाकर के भी होता है, बस ये है कि फीलिंग है, राइट। जैसे मान के चलिए कि ये कहा जाए कि ही इज वेरी इंटेलिजेंट और वो बहुत ज़्यादा हार्ड वर्किंग भी है, राइट। तो इसमें आप also too as well use करके देखिए, देखिए ही, और फिर In Addition भी यही यूज कर लेंगे, ऑन टॉप ऑफ दैट भी इसी में यूज कर लेंगे, फिर खत्म करेंगे, right. He is very very intelligent, वो बहुत ज़्यादा इंटेलिजेंट है। हाँ, अब यहाँ तक मैंने एक स्टेटमेंट कहा, अब मैं कह, कह दूं In Addition, In Addition यानी कि इसमें और भी एक चीज़ जुड़ी हुई है, he is very intelligent, in addition he is very hard working. I hope समझ में आया होगा। तो In Addition यूज हो गया, राइट। अब इसकी जगह पर आप खुद से Also यूज करके देखिए, he is very intelligent, he is also very hard working, right. आप ऐसे कह सकते हैं, या फिर आप ऐसे कह सकते हैं he is very intelligent, he is very hard working too, ले, ले, लेकर के चले गए आप लास्ट में। या फिर आप इसी की जगह ये भी कह सकते हैं he is very intelligent and he is hard working as well. As well आपने लास्ट में लगा दिया, तो तीनों में क्या फर्क आ रहा है? Too थोड़ा सा कैजुअल वर्जन है, Also थोड़ा ऊपर है, और As Well पूरा का पूरा फॉर्मल है। In Addition यूज करके आपने इंडिकेट कर दिया कि इंटेलिजेंट तो है ही है, साथ ही साथ हार्ड वर्किंग भी है। He is very intelligent, in addition he is very hard working. या फिर ऑन टॉप ऑफ दैट का मतलब ये, जैसे चेरी ऑन द केक, थोड़ा सा खुशी जताते हुए हम कहते हैं कि ये तो बहुत अच्छी बात है और इसी के ऊपर से ये भी है, राइट। ये नेगेटिव सेंटेंस में यूज किया जा सकता है कि यार ये तो बहुत बुरा है और उसके ऊपर से तो ये चोरियाँ भी कर लेता है, गेटिंग माय पॉइंट। तो ऑन टॉप ऑफ दैट यानी कि जो बात मैंने कही उससे ऊपर इसी से रिलेटेड एक और संबंध में सेंटेंस कह रहे हैं आप। जैसे आप इसी सेंटेंस में यूज कर सकते हैं, he is very intelligent and on top of that he is very hard working, he is very intelligent and on top of that he is very hard working, right. तो ये कुल मिलाकर के दो सेंटेंसेस को कनेक्ट करने की बात है कि कैसे कनेक्ट किया जाएगा, और कनेक्ट करने के केस में मैक्सिमम क्या हो रहा है, बीच में ऑन टॉप ऑफ दैट, और इन सब का ऑल्टरनेट एक है सबसे बड़ा जिसको हमने यूज नहीं किया, एंड लगा सकते हैं, किसी की जरूरत भी नहीं है। आप ऐसे कह सकते हैं ना, नॉर्मल कह दीजिए he is very intelligent and he is very hard working, तब भी तो सेंटेंस आपका कंप्लीट है, राइट। लेकिन थोड़ा सा फील भरने के लिए also, too, as well, as well as, in addition, on top of that, जब ये सारी चीजें यूज करते हैं तो सेंटेंस में थोड़ी जान पड़ जाती है। तो हमारी लाइव क्लासेस में क्या होता है, लाइव क्लासेस में भी यही होता है कि डेढ़ दो घंटे तक हम इसी प्रकार के सेंटेंसेस डिस्कस करते हैं कि एक सेंटेंस कोई बंदा लाया या ग्रामेटिकल रूल किसी ने पूछा, उसके बेसिस पे कई सारे सेंटेंसेस बनाते हैं, या फिर किसी ने एक सेंटेंस बताया, उसकी ग्रामर समझते हैं और उसको बोलने के अलग अलग ऑल्टरनेट समझते हैं कि इस बात को और कितने तरीके से कहा जा सकता है। जेन्युइनली स्पीकिंग तीस चालीस ग्रामर के रूल होते हैं जिनको लेकर के कंफ्यूजन रहता है। पंद्रह बीस दिन में जब आप क्लासेस में आएंगे, पंद्रह बीस दिन में कंसेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे और दो सौ तीन सौ पार्टिसिपेंट्स होते हैं हमारे ग्रुप में। तो वहाँ पर जब आप प्रैक्टिस करेंगे लोगों के साथ, नए नए सेंटेंसेस सुनेंगे, लिखे हुए होते हैं ग्रुप में, उनको पढ़ेंगे, तो आपको समझ में आ जाएगा एक सेंटेंस को कितने तरीके से फॉर्म किया जा सकता है, राइट। तो लाइव क्लासेस में आइए, बहुत ही छोटा सा अमाउंट हम चार्ज करते हैं, कंसेप्ट क्लियर हो जाएंगे and you will automatically start speaking English fast, fluently and confidently the way you want to speak. Okay, और इसके बारे में प्लीज़ फीडबैक दीजिएगा कि इससे थोड़ी बहुत आपको हेल्प मिली या नहीं मिली। कोई सजेशन हो हमारे लिए तो सजेशन आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं। प्रैक्टिस करते रहें, फिर मिलेंगे एक नए सेशन के साथ। Till then bye.